तो अगर आप स्वीट लवर हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। ये स्वीट रेसिपी न केवल इंडिया में बल्कि विदेशों में भी काफ़ी पॉपुलर है। लेकिन सबसे पहले hello everyone, Vandu's food table में आप सभी का दिल से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक स्वीट रेसिपी बनाने जा रही हूँ जो सभी सोचते हैं कि ये स्वीट तो केवल हलवाई ही बना सकता है, लेकिन आज मैंने कुछ ऐसी टिप्स और ट्रिक्स का यूज़ किया है जिससे ये रेसिपी बनाना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो फिर बिना देरी करे चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो आज हम ये स्वीट रेसिपी एक कप मैदा से बनाएंगे और वो भी बिना मेहनत। उसके लिए एक बड़े मिक्सी जार को ले लेते हैं और उसमें डालते हैं चार चम्मच घी। तो यहाँ घी ना तो बहुत ज़्यादा जमा हुआ है और ना ही बहुत ज़्यादा पिघला। तो जार में घी को डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे चार से पाँच आइस क्यूब। यहाँ घी और आइस क्यूब डालने के बाद कुछ सेकंड तक मिक्सी जार को ग्राइंड करके हम ले लेंगे। तो ग्राइंड करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर घी काफ़ी थिक हो गया है और मक्खन के जैसे नज़र आ रहा है। तो अब इसमें हम डालेंगे आधा कप दूध। ये दूध रूम टेम्परेचर पर है। इसे डालने के बाद कुछ सेकंड मिक्सी जार को हम फिर से ग्राइंड करके ले लेंगे। देख सकते हैं कि दूध में घी कितनी अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है और एकदम क्रीम के फॉर्म में नज़र आ रहा है। तो अब इसमें हमें डालना है मैदा, लेकिन मैदा हम एक साथ नहीं डालेंगे। चार से पाँच बड़े चम्मच इसमें मैदा डालने के बाद इसे एक बार हम ग्राइंड करके ले लेंगे। तो यहाँ हम हर बार मिक्सी जार को बस कुछ सेकंड के लिए ग्राइंड कर लेंगे। मैदा और दूध अच्छी तरीके से मिल चुके हैं। अब बाकी के मैदे को भी हम तीन से चार चम्मच इसमें डाल देंगे। साथ ही डालेंगे पानी। तो यहाँ मैंने फ्रिज का एकदम ठंडा पानी लिया है, आधा कप। आधे कप में से मैं थोड़ा पानी अभी डाल देती हूँ, बाकी का पानी मैं बाद में डालूंगी। तो मैदे का ये दूसरा बैच भी अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। ऐसे ही मैं बचे हुए मैदे को भी इसमें डाल देती हूँ और आधे कप का बचा हुआ पानी भी डाल देती हूँ। साथ ही हम डालेंगे इसमें एक चम्मच बेसन का। बेसन डालने के बाद मिक्सी जार को हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम राजस्थान की फेमस रेसिपी ghevar बना रहे हैं। ghevar का घोल बनाते समय हमें बहुत बार फेंटना होता है, जो काम हमने आसान करने के लिए यहाँ पर इसे मिक्सी जार में बनाकर तैयार कर लिया है। अब तैयार घोल को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो अब इस बाउल के घोल में हम डालेंगे आधा कप फ्रिज का ठंडा पानी और इसे डालने के बाद भी इसे हम घोल में अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, जितना अच्छा ghevar का घोल तैयार होगा उतने ही अच्छे हमारे ghevar बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ हमने थोड़े-थोड़ा पानी डालते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है।
अब हम इसमें आधा कप पानी और डालेंगे। पर ghevar के घोल में हमेशा पानी आपको फ्रिज का ठंडा ही डालना है। यहाँ पर हमें ghevar के घोल को रखना है एकदम ठंडा। फ्रेंड्स, एक कप मैदा के लिए आधा कप दूध और डेढ़ कप पानी की मात्रा सही होगी। और अगर आप दूध इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो एक कप मैदा के लिए आपको लगेंगे दो कप पानी। ghevar का घोल हो गया है तैयार। अब इस घोल को ठंडा रखने के लिए एक दूसरे बाउल में मैं आइस क्यूब्स ले लेती हूँ और उसके ऊपर ghevar के घोल वाले बाउल को प्लेस कर देती हूँ, जिससे कि ghevar का घोल हमेशा ठंडा बना रहेगा। तो अब इस घोल में डालेंगे हम एक चम्मच नींबू का रस, जिससे कि हमारे ghevar काफ़ी अच्छे बनकर तैयार होंगे। इसे भी हम घोल में अच्छी तरीके से मिक्स कर देते हैं। तो ghevar बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक खाली बॉटल ले ली है और इसके केप पर एक छोटा सा छेद बना लिया है। आप चाहे तो इसकी जगह सॉस बॉटल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर सॉस बॉटल सभी के पास नहीं होती। और इस बॉटल में मैंने ghevar के घोल को भर लिया है। तो अब चलते हैं हम ghevar बनाने की ओर। तो यहाँ मैंने चौड़े मुंह के कुकर के अंदर तेल को गर्म होने रख दिया है। आप चाहे तो किसी भी पतीली के अंदर ghevar को बना सकते हैं या आप चाहे तो कढ़ाई में भी ghevar बना सकते हैं, लेकिन कढ़ाई में उतना अच्छा शेप नहीं आता। तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप पतीली या इस प्रकार के चौड़े मुंह वाले कुकर में ही ghevar बनाएं। और जिस बर्तन में भी आप ghevar बना रहे हैं उसे आप केवल आधा ही तेल से भरें, क्योंकि ghevar बनाते समय तेल काफ़ी तेज़ी से उछल कर बाहर आता है। तेल के गर्म होते ही हम बॉटल से घोल सेंटर में डालेंगे और आप देखेंगे कि घोल बहुत ही तेज़ी से किनारे पर चला जाता है। एक बार जब झाग ख़त्म हो जाते हैं तभी हम दूसरी बार घोल को डालेंगे और हर बार घोल हम सेंटर में ही डालेंगे। अगर आपको सेंटर की जगह फील लगे तो आप चाकू से या किसी भी चीज़ से सेंटर में इस प्रकार से जगह बना लीजिए और हर बार घोल को सेंटर में ही डालते जाइए। तो ये प्रोसेस आप 10 से 12 बार रिपीट कर सकते हैं और आप जितनी बार ये प्रोसेस रिपीट करेंगे आपका ghevar उतना ही थिक बनकर तैयार होता है। तो ghevar बनाते समय गैस की फ्लेम को हम रखेंगे मीडियम टू हाई और प्रोसेस को रिपीट करते हुए ghevar बना लेंगे। तो यहाँ एक ghevar को सिकने में 10 से 15 मिनट लग जाते हैं।
तो
ghevar जब गोल्डन ब्राउन नजर आता है तो हम चाकू से इसे हिलाकर देख लेते हैं कि इसकी एजेस चिपकी तो नहीं है। अगर चिपकी है तो आप इसे चाकू से हल्के से निकाल लीजिए और सेंटर में चाकू डालकर इस ghevar को बाहर निकाल लीजिए। ऐसे ही हम और भी ghevar बना लेते हैं। तो एक कप मैदा से ढेर सारे ghevar बनकर तैयार हैं। तो आप देख सकते हैं कि मोटे ghevar के लिए मैंने घोल को 15 से 20 बार डाला था और पतले ghevar के लिए यहाँ मैंने घोल को 9 से 10 बार ही डाला था। तो यहाँ ghevar को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो ghevar की rabdi के लिए आधा लीटर दूध को डाल देते हैं। गैस की फ्लेम को हम रखेंगे मीडियम टू हाई और इस दूध में एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। तो जब दूध में एक उबाल आ जाता है तो गैस की फ्लेम को हम थोड़ा सा लो कर देंगे और इसे एक बार अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें हम one fourth cup milk powder डाल देंगे, जिससे कि दूध हमारा अच्छा सा यहाँ थिक हो जाए। तो मिल्क पाउडर डालने के बाद इसे आप अच्छे से मिला लीजिए ताकि मिल्क पाउडर की गांठें ना रहे। एक बार जब मिल्क पाउडर दूध में अच्छी तरीके से मिल जाता है तो गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू हाई फिर से कर देते हैं और इसे लगातार चलाते हुए इसे गाढ़ा कर लेते हैं। अब आप देखेंगे पाँच से छः मिनट में ही हमारा दूध अच्छा सा थिक नज़र आ रहा है। तो इस समय हम इसमें दो चम्मच चीनी और साथ ही डालेंगे एक चम्मच कुटी हुई इलायची। डालकर यहाँ पर हम दूध को अच्छा सा थिक बना लेंगे। तो यहाँ हमारी rabdi भी हो गई है तैयार। ghevar के लिए यहाँ हमें गाढ़ी rabdi ही चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि rabdi काफ़ी थिक नज़र आ रही है। तो इसे बनाने के बाद अब बना लेते हैं हम चाशनी। उसके लिए एक पतीले में हम डालेंगे दो कप चीनी, साथ ही डालेंगे एक कप पानी और यहाँ चीनी घुलने तक इसे हम पका लेंगे। तो चीनी यहाँ अच्छी तरीके से घुल चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कुटी हुई इलायची। ghevar के लिए हमें चाशनी एक तार की नहीं चाहिए, बस एक तार जैसा बनने लगता है तो वहाँ हमारी चाशनी हो जाती है रेडी। तो ये चाशनी भी यहाँ तैयार है। अब rabdi ghevar बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक ghevar को ले लिया है और इसके ऊपर चाशनी अच्छे से हम डाल देते हैं। अगर आप और भी ghevar एक साथ बनाना चाहते हैं तो इस ghevar के नीचे एक और ghevar को रख सकते हैं, जिससे कि एक्स्ट्रा चाशनी दूसरे ghevar में भी चली जाए। चाशनी को यहाँ डाल लेने के बाद अब ghevar पे हम डालेंगे rabdi. तो rabdi ghevar के लिए हमेशा थिक ही बनाएं, क्योंकि अगर rabdi पतली होगी तो वो ghevar से बाहर निकल जाएगी। तो यहाँ rabdi डालने के बाद इसे हम अच्छी तरीके से फैला लेते हैं। rabdi को फैलाने के बाद अब इसे हम कटे हुए ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर देते हैं। आप चाहें तो चांदी के वर्क और गुलाब की पत्तियों से भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं। मलाई ghevar को जब खाना हो उससे पहले ही इसमें rabdi लगाएं, नहीं तो ये काफ़ी सौगी हो जाएगा। तो हमेशा की तरह अगर रेसिपी अच्छी लग रही हो तो करें इसे लाइक, channel को subscribe, वीडियो को friends और family में शेयर। तो ghevar से रिलेटेड सारी जानकारी मैंने आपको दे दी है। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी और।